तो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर delhi saltanate का। और अब देखेंगे कि फिरोज शाह तुगलक जब 1351 से 1388 में गद्दी पे बैठते हैं delhi saltanate का, तो वो किस तरीके से चलाते हैं उसको देखना है। Muhammad bin Tughlaq died in 1351. He was succeeded by his cousin Firoz Shah Tughlaq. He learned many lessons from his cousin ruler. He had inherited an empty treasure and hostile noble. To win the support of nobles and ulama, he tried to, to, uh, to win them over, giving them a big iqtas and made them hereditaries. अभी हम लोग इसे पिछले लेक्चर में पढ़े थे कि जो तुगलक था वो कितना बेवकूफ़ाना फैसला किया, तो उस फैसला के वजह से उसको बहुत सारा नुकसान को झेलना पड़ा और उसके नुकसान, बहुत सारा उसका खुद का भी नुकसान हुआ। तो इस सारा चीज़ को देखने के बाद जब उसका मौत हो जाता है 1351 में, तो उसका जो भाई है, एक कज़न है, वो गद्दी पे बैठता है जिसका नाम होता है फिरोज शाह तुगलक। तो जब फिरोज शाह तुगलक अपने जो भाई का जो गलती को जब देख चुका होता है, तो वो उस गलती को ना दोहराते हुए उस सारे उसके किए हुए गलती को सुधारने का कोशिश करता है। तो सबसे पहले जब वो सत्ता पे आता है तो क्या देखता है कि उसका जो, जो भी ट्रेजरी है वो खाली हो चुका है और उसके से जो उलमा है और नोबल्स हैं वो बहुत नाराज़ हैं। तो उसको वो सबसे पहले ठीक करने का कोशिश करता है। तो वो सबसे पहले क्या करता है कि जब वो देखता है कि उसका खजाना खाली है और नोबल से उससे नाराज़ हैं, तो वो क्या करता है, सबसे पहले इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने का कोशिश करता है। तो वो क्या करता है, एक तरह का स्पेशल टैक्स लगा देता है जिसको इक्तास कहा जाता है। तो ताकि उस टैक्स जब आए तो उस टैक्स के पैसा से इसका सरकारी खजाना में भी पैसा आए और नोबल्स भी उससे खुश रहें। He also ruled according to Islamic law to impose the jizya, a special tax and paid by the non-Muslim. All his made to the nobles and ulama very powerful and they started influence the Sultan. उसके बाद क्या होता है कि ये जब नया तरह का टैक्स लगाता है इक्तास, तो इसे कुछ तो पैसा आ जाता है इसके खजाने में। और उसके बाद इसके बारे कहा जाता है कि फिरोज शाह तुगलक जो था वो इस्लामिक लॉ से अपना delhi saltanate को चलाया करता था। और जब ये सत्ता पे आता है तो वो एक तरह का टैक्स लगाता है जिसको बोलते हैं जाजिया, जो कि नॉन मुस्लिम जो वहाँ उसके इलाका में जो रहते हैं, वहाँ बिजनेस जो करते हैं, उनको ये टैक्स देना पड़ता है। और all this made the nobles and ulama very powerful. और जिसके वजह से जब इतना दो, दो तीन तरह का टैक्स स्पेशल तरह का इसको टैक्स जब मिलने लगता है तो वहाँ के जो उलमा हैं और नोबल्स हैं वो खुश हो जाते हैं। और, और इन सब, सब दोनों तब बड़ा तबका था होता था उस ज़माने का, उसका सपोर्ट फिरोज शाह तुगलक को मिल जाता है।
उसके बाद फिरोज शाह रिफॉर्म्स पढ़ेंगे, उसमें किस तरीके का ये बदलाव लाए फिरोज शाह, उसको पढ़ेंगे। He is known today more for outstanding mosque and fort. His built and welfare work he did for his people rather than for his conquest. He built many tanks, canals, well for irrigation. He built new hospital and rest house. He undid unjust law. जब फिरोज शाह, फिरोज शाह जब तुगलक जब सत्ता पे थे तो उन्होंने कुछ नया नया काम किया। जैसे कि क्या किया कि अभी के ज़माने में हम जो देखते हैं पुराने पुराने जो बहुत अच्छा खूबसूरत बिल्डिंग है, मॉन्यूमेंट्स है, मस्जिद जो बना हुआ है, वो सब ज़्यादातर फिरोज शाह तुगलक का ही बनाया हुआ है। और फिरोज शाह तुगलक ऐसा बादशाह था जो लोगों का भलाई में ज़्यादा ध्यान देता था। जैसे कि वो टैंक्स बनाया पानी के लिए, कैनाल्स बनाया और फिर सिंचाई के लिए पानी का इंतज़ाम, हॉस्पिटल बनाना, रेस्ट हाउस। जब रेस्ट हाउस उसको बोलते हैं कि जब कहीं पे कोई सफ़र के लिए जाता है तो जिसको हम लोग आम भाषा में मुसाफिर खाना भी बोलते हैं, तो उनके लिए वो बनाता है। और उसको जो था फिरोज शाह तुगलक को ये बिल्कुल पसंद नहीं था कि किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो। He set up a many educational institute and got, got several Sanskrit texts translated into Persian and Arabic. Firoz Shah Tughlaq जो था, फिरोज शाह तुगलक जो था वो एजुकेशन में बहुत ध्यान देता है। फिरोज शाह तुगलक क्या करता है कि वो अब जो बहुत सा भारत में किताब लिखे हुई थी जो संस्कृत में थी उसको ट्रांसलेट करके फारसी भाषा और अरबी भाषा में ट्रांसलेट करता है। He founded several news news town like Hisar, Firozabad, Jaunpur और एंड फिरोजाबाद। तो ये कुछ शहर का नाम जो था वो शहर का नाम, शहर का नाम जो बताएँ हम, इन सब को यही फिरोज शाह तुगलक बसाया है। He also abolished many taxes, wrote off many loans and reduced the, uh, reduce the rate of land revenue. और ये क्या किया कि बहुत सा जो पहले सूद पे पैसा लिया हुआ था, यानी लोन के रूप में बहुत सा ये लोग से गलत किसान से या गरीब से टैक्स लिया जाता था, उस तमाम लोन को वो ये माफ़ कर देता है। और ये कहता है कि कोई आप लोगों का अब लोन नहीं देना है। और जो, जो सबसे ज़्यादा बेमतलब का ज़मीन पे टैक्स लग रहा था उस टैक्स को भी ये कम कर देता है। His sorry his successors were incompletely after his death. In 1388, his dissent thought against each other, the empire started distinguish disintegration. Only Delhi and the surrounding area remained under the control of the Tughlaq.
तो उसके बाद जब फिरोज़ शाह तुगलक के बाद जो उसके आ, मतलब जो उसके बाद उस सत्ता में जो बैठते हैं उसके आगे का जनरेशन का लोग, वो लोग सही से बहुत कमज़ोर बादशाह बनता है। वो लोग कैपेबल नहीं होता है उतना बड़ा एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लायक होता है। और वो लोग जो था ना उसका वंशज, वो आपस में ही बहुत लड़ाई करता था, जिसके वजह से वो लोग बहुत कमज़ोर हो गया। और उसके बाद दिल्ली सल्तनत का जो इलाका बहुत बड़ा उस उनके अंदर में आता था, वो सब ख़त्म हो गया और इन, इनके पास सिर्फ दिल्ली के आसपास का इलाका ही बच गया। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कुछ तुगलक्स का जो रूल रूल्स जो दिया हुआ है बुक में उसको पढ़ते हैं। The Tughlaq dynasty ruled for almost a century. They made many changes during the region. Administration. The Sultan had all the power in the emperor, the need to support of the nobles, yet they keep them in check and the constant struggle between the ulama and Sultan. The Wazir, minister were deeply looking the income expend collected and revenue of other finance. उसके बाद जब तुगलक्स आए तो तुगलक ने बहुत साल भारत में राज किया। तो तुगलक का जो डायनेस्टी था उन्होंने जो जो चेंजेस किया उसको पढ़ना है। जैसे एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या चेंजेस किया, जो सत्ता को संभालने के लिए क्या क्या उन, लोग, उन लोगों ने बदलाव किया, सो देखते हैं। देखो इसमें क्या था कि सुल्तान को जो था वो लगभग सारा पावर था पूरे एम्पायर का, और लेकिन उसको सपो, सपोर्ट चाहिए होता था नोबल्स का। और वो वहाँ पे जो हमेशा आपस में झगड़ते थे उलमा और सुल्तान में हमेशा थोड़ा टसल चलता था। क्यों चलता था कि दोनों एक अक्सर ऐसा होता था कि एक बात से एग्री नहीं करते थे। उसके बाद आगे है द वजीर। जब तुगलक डायनेस्टी आया तो मिनिस्टर को वजीर वो लोग बोलते थे, और उनका उसका काम वजीर का काम क्या होता था कि उसके इनकम को पता रखना, कितना खर्चा हो रहा है उस, और टैक्स को कलेक्ट करना, दूसरे और और भी दूसरा जो जो वहाँ पे खर्च होता था वो सब उन, इनके हाथ में होता था, वजीर के हाथ में। उसके बाद द आरिजे मुमालिक and his deputies looked after the need of the army. उसके बाद उन लोगों ने एक पोस्ट रखा था जिसको बोलते हैं आरजी मुमालिक। उसका काम क्या होता था कि वो आर्मी के ज़रूरत को देखेगा। उसके बाद काजी जो होता था वो जस्टिस करता था, वो वो इंसाफ के लिए होता था, यानी कोर्ट के तरह होता था। फिर दीवाने रिसालत जो होता था वो हर धर्म धर्म मतलब धार्मिक और जो चैरिटी होता था, सोशल वर्क होता था, उसको देखता था। उसके बाद दाबिर खास कौन होता था? दाबिर खास वो होता था जो सुल्तान और अदर रूल, रूलर के साथ रहता था। उसके बाद होता था बारिद मुमालिक। बारिद मुमालिक कौन होता था? वो स्टेट का हेड होता था और वो इंफॉर्मेशन देता था सुल्तान को। और वो जो होता था लगभग लगभग हर पूरे एम्पायर में फैला हुआ रहता था। फिर आमिर हिजाब, वो होता था मास्टर ऑफ़ सेरेमनीज। अगर कुछ प्रोग्राम होने वाला है तो उसको कौन करता था? आमिर हाजिब ही करता था। उसके बाद वकीलेदार वकीलेदार कौन होता था? वो मतलब महल का जो है, वहाँ का सामान, बॉडीगार्ड्स, पर्सनल असिस्टेंट सब, रॉयल फर्नीचर्स, फैमिली ज्वेलर्स, ये सब का काम वही करता था। नोबल्स कौन होता था? नोबल्स मिलिट्री और सिविल में, दोनों में दोनों में नोबल्स होता था। और वो लोग का क्या नाम था? और वहाँ उस टाइम का जो खान जो था वो सबसे हाईएस्ट रैंक था, जिसके बाद मलिक और आमिर था। और एस और उसको वो लोग टैक्स लेते थे, उसको इकतास बोलते थे। और वहाँ पे जो टैक्स कलेक्शन था वो लोग मेनली किससे, किसान से होता था और ज़मीन वा, वाले लोग से होता था। और टैक्स किसके पास जाता था? डायरेक्ट सुल्तान के पास जाता था, यानी जो बादशाह है उसके पास जाता था। और इक्तेदार इक्तेदार एक कौन किसको बोला जाता था? नोबेल्स को। और उसके बाद फिरोज शाह तुगलक जब अब जब अपने सत्ता से हट जाता है तो उसके बाद वो क्या हो गया, उसका बेटा तक वो चीज़ चला गया। मतलब कि जब फिरोज शाह तुगलक जब हट गया तो पहले ऐसा था कि नोबेल्स का जो टैक्स वसूला है वो वो टैक्स जो है नोबेल्स के मरने के बाद फिर दोबारा से राजा पास चल जाएगा, वो सिस्टम को हटा दिया उसका बेटा फिरोज शाह तुगलक का। और जब अब ये सिस्टम हो गया कि अगर नोबल्स मर भी गया तो उसका भी उसका बेटा जो है उस टैक्स के पैसे को रखेगा। उसके बाद कोर्ट के कैसा होता था? कोर्ट सेरेमोनियल कोर्ट होता था, सजदा होता था और उसके बाद पेबॉस होता था। यानी सजदा वहाँ पे जब सुल्तान के पास गया जब कोर्ट कोर्ट में तो उसके सामने झुकना पड़ता था और उसके बादशाह के जो पैर होता था उसको चूमना पड़ता था, मतलब उसे उसके पास जो सीढ़ी वगैरह होता था उसको चूमना पड़ता था। और वहाँ पे कोर्ट में सबसे ऊँचा पे तख्त पे सुल्तान बैठता था और उसके उसके जो मंत्री लोग थे वो लोग बैठते थे। और सबका एक पोस्ट के अनुसार एक एक हाइट फिक्स था कि वो इतना हाइट पे बैठेगा, वो इतना हाइट पे बैठेगा। और जो ऑफिशियल मतलब फैसला उसी को माना जाता था जो फैसला सुल्तान कर दिया। The empire was divided into subas and were control by muqtis of the governor. और उस टाइम का गवर्नर को मुक्तिस बोला जाता, सॉरी मुक्ति बोला जाता था और सुबास, ये दो पार्ट में एम्पायर डिवाइड था। सुभाष को भी डिवाइड किया गया सिकास में और जिसको सिका, सिकादर जो कहलाता था जो उसको कंट्रोल कर रहा था। फिर सिकादर को भी डिवाइड किया गया आमिल और परगाना में, सॉरी आमिल में डिवाइड किया गया और उसका हेड को बोला जाता था परगना। तो ये सब आप लोग को याद होना चाहिए। The pargana were further divided into village, और परगना जो था वो विलेज में, गांव में बटा हुआ था।
और जो विलेज का जो होता था, सबसे इम्पोर्टेंट जो समझो हेड होता था, उसको मुकदमा कहा जाता था, यानी जो हेडमैन है। मुकद्दम sorry and accountant patwari kept record of the land और जो पटवारी होता था उस उस टाइम में, वो ज़मीन का, फ़सल का और टैक्स जो भी पेड किया, उसका रिकॉर्ड को रखता था। उसके बाद आर्मी कैसा होता था तुगलक डायनेस्टी में? आर्मी में वो कहाँ कहाँ के लोग होते थे? टर्की से आए लोग, अफगान मतलब टर्की के सैनिक, अफगान के सैनिक पर्सियन यानी जो अभी इराक है, वहाँ वहाँ का सैनिक सॉरी ईरान जो है वहाँ का सैनिक, मंगोल के सैनिक होते थे, भारत के सैनिक होते थे, सब तम, सब मिला के इसके से, सेना में होता था तुगलक डायनेस्टी के। और इनके इन्फेंट्री में पैदल सेना भी होता था और उसके बाद उसमें हाथी भी ये लोग रखते थे और घोड़ा भी रखते थे और और ज़्यादातर और ये लोग बहुत महँगा महँगा घोड़ा रखते थे, जो बहुत तेज़ दौड़ने वाला होता था, बहुत मज़बूत होता था, जो कि ये लोग अरब से मंगवाते थे वो बहुत महँगा घोड़ा। The cavalrymen were much faster than the elephant soldier and hence they were given the best treatment. और उसके बाद कैवलरी मैन होते थे इसके सेना में, जो कि हाथी से भी ज़्यादा तेज़ चलते थे और उसको बहुत ज़्यादा वहाँ पे आ, मतलब प्री प्रीफेंस दिया जाता था। और इसके डायनेस्टी में जो सेना होता था मतलब जो सैनिक होता था उस सबको कैश में सैलरी मिलता था। तो आज हम लोग यहीं तक ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि जब तैमूर का कार्यकाल कैसे वो आया और किस तरीके से उसके बाद का भारत में हुकूमत हुआ।